Budget और economic survey की इंपॉर्टेंस को तो बिल्कुल भी नकारा नहीं जा सकता, खास करके उनके लिए जो किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम या फिर एनी कंपेटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। बट बच्चों को एट टाइम्स ये डाउट होता है कि sir what is the difference between the two, आखिर ये budget क्या होता है एंड ये economic survey क्या होता है। So for that confusion you need not worry because my name is Aditya Rai and I am here at this particular channel of Adda247, जहां पर इनसे जुड़े हुए सारे डाउट्स को क्लियर किया जाएगा और आपको बताया जाएगा what is the difference between budget and economic survey. So with this I would like to start this session and जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा जब तक ये वीडियो आप तक पहुंचेगा मोस्ट प्रोबेबली हमारा budget जो है वो आ चुका होगा and that is why I would recommend कि आप उस पर्टिकुलर budget स्पीच को जरूर देखें एंड फिर उसका समरी डॉक्यूमेंट को पढ़िएगा एंड उसके बाद जितनी भी स्कीम्स उसमें दी गई हैं, एक्सपेंडिचर्स उसमें बताए गए हैं, फॉर एग्जाम्पल केपेक्स के बारे में अगर जो बताया गया है, फिस्कल डेफिसिट कितना है, हमारा फोरकास्टेड जीडीपी कितना है, उन सभी चीजों के बारे में you should have a strong hold and once you are okay with it then definitely आप अपने एग्जामिनेशन में एस कर पाओगे। जी, तो बढ़ते हैं आगे और समझते हैं कि आखिर budget होता क्या है। तो जैसा कि आपको पता है कि आप और हम यानी कि आम जनता जो है वो budget नाम जो है वो यूज करती है, बट हमारा संविधान यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे किसी भी शब्द का उपयोग नहीं करता है, but rather there is a phrase which is used and it is known as the annual financial statement, the annual financial statement. And इसके लिए जो प्रावधान दिया गया है that has been given in article number 112 of the Indian Constitution, article number 112 of the Indian Constitution. अब सवाल ये उठता है कि sir when we are talking about budget for example in a layman, layman's language, तो आखिर ये होता क्या है? तो इसके लिए आपको अपने घर पे एक बारी नजर देख दौड़ानी है और आपको ये चीज एनालाइज करनी है कि हमारे घर में जो भी एक कॉर्पस आता है, मम्मा कमाती हैं, पिताजी कमाते हैं, वो सब कॉर्पस जब आता है तो वो कंसोलिडेट होकर रखा जाता है, फिर उसमें से डिसाइड किया जाता है कि कितना हम कहां पर स्पेंड करने वाले हैं। ये जो पूरी प्लानिंग होती है कि पैसा कहां से आएगा और कहां पे स्पेंड किया जाएगा, इसी चीज को हम budget के नाम से जानते हैं। खास करके when we are talking about the Indian government, तो आपको यह पता होना चाहिए कि जो budget डॉक्यूमेंट होता है उसमें दो चीजें होती हैं। पहली ब्यौरा होता है अबाउट the receipts, receipts यानी प्राप्तियां, कहां से हमें प्राप्तियां होंगी, इनकम कहां से होगी, एंड दूसरा ब्यौरा जो होता है वो होता है अबाउट the expenditure, कि अब जो प्राप्तियां हो गई हैं इनमें खर्चे हम कहां पे करने वाले हैं, इन चीजों के बारे में डिफाइन किया जाता है। अब आपको पता होना चाहिए हमारा budget किस दिन को आता है? तो सर फर्स्ट ऑफ फरवरी को हमारा budget जो है वो देखने को मिलता है। एंड ये जो budget है ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर, यानी फॉर एग्जांपल अगर ये आया है budget फर्स्ट फेब 2023 में, तो ये किसके बारे में बताता है? सर 2023 से 2024 के फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहे हैं। What is a financial year? Sir एक फाइनेंशियल ईयर होता है जो स्टार्ट होता है फर्स्ट ऑफ अप्रैल से एंड जाता है थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक। तो इस पर्टिकुलर ड्यूरेशन में हमारे पास कहां कहां से पैसा आएगा एंड उसको हम किस प्रकार से स्पेंड करेंगे, that is what is known as budget. ठीक है, अब आते हैं आगे। आपकी खुशी के लिए जल्दी से हम देख लेते हैं budget के कंपोनेंट्स। अगर हम budget की बात करें तो उसको दो हिस्सों में बांटा जाता है, एक रेवेन्यू अकाउंट, एक हमारा capital account. Revenue account and दूसरा हमारा होता है कैपिटल अकाउंट। जब भी हम कैपिटल अकाउंट की बात करते हैं, जब भी हम कैपिटल अकाउंट की बात करते हैं, so it is in relation to the assets और लायबिलिटीज, द एसेट्स और लायबिलिटीज। कैसे सर? फॉर एग्जाम्पल अगर हम कैपिटल अकाउंट के अंतर्गत रिसीट्स की बात कर रहे हैं, कैपिटल अकाउंट के अंतर्गत रिसीट्स की बात कर रहे हैं, यानी प्राप्तियां, लेकिन वो कैपिटल अकाउंट की होनी चाहिए, तो उनको कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं? तो उसके लिए है या तो आपकी एसेट्स लोअर डाउन होनी चाहिए या फिर आपकी लायबिलिटीज बढ़नी चाहिए। या तो एसेट लोअर डाउन करके ये पैसा आया है या फिर लायबिलिटी बढ़ा के ये पैसा आया है। For example asset lower down करके कैसे आ सकता है sir? Through disinvestment. Sir liability बढ़ा के कैसे आ सकता है? Through borrowings. Getting my point? तो this is what is known as capital account में हमारा रिसीट्स। लेकिन सर कैपिटल अकाउंट में ही हमारा एक्सपेंडिचर, जिसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर कहेंगे, वो कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है? तो आप इसका उल्टा कर दीजिए। जिस भी एक्सपेंडिचर में या तो एसेट्स इंक्रीज हो रही हैं या लायबिलिटीज लोअर डाउन हो रही है, तो उस एक्सपेंडिचर को हम कैपिटल एक्सपेंडिचर के नाम से जानते हैं। For example if we are talking about कि एसेट का बढ़ना, यानी हमने ऐसा एक्सपेंडिचर किया जिससे हमारी एसेट्स बढ़ रही हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने जो है इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया, इससे क्या होगा? अल्टीमेटली आगे जाके हमको रिटर्न्स मिलेंगे because asset is being created. In a similar manner अगर हम लायबिलिटी को भी लोअर डाउन कर पा रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल हमने लोन ले रखा था, but now what we are doing is कि हम उस पर्टिकुलर लोन अमाउंट को वापस रीपे कर रहे हैं, the principal amount is being repaid, तो उससे क्या होगा? हमारी लायबिलिटी कम होगी and this is what is known as capital expenditure. However when we talk about revenue account, इसके अंदर भी आपको रिसीट्स और एक्सपेंडिचर देखने को मिलेगा।
When we talk about the receipts जो कि रेवेन्यू अकाउंट के अंतर्गत आती हैं, तो यहाँ पे ना ही किसी प्रकार की लायबिलिटी इंक्रीज हो रही है, ना ही कोई एसेट जो है वो हमारी लोअर डाउन हो रही है। तो ये पैसा कहाँ से आ रहा है सर? ये दो तरीकों से आ सकता है। एक, या तो टैक्सेबल अमाउंट, टैक्स से आने वाला अमाउंट, या फिर नॉन टैक्स अमाउंट। टैक्स से आने वाला अमाउंट जो सरकार टैक्सेस लगाती है, direct tax, indirect tax, GST वगैरह वगैरह। नॉन टैक्स यानी कि जो हमारा इंटरेस्ट या फिर डिविडेंड्स या फिर प्रॉफिट्स जो हमारी सरकार को मिलते हैं अपनी कंपनीज में, उनको जो है हम नॉन टैक्सेबल अमाउंट के अंतर्गत मानेंगे। एक्सपेंडिचर इसमें जो भी होता है वो कैसा होता है सर? जिसमें ना ही कोई लायबिलिटी को हम कम कर पा रहे हैं, ना ही हम एसेट्स को क्रिएट कर पा रहे हैं। यानी मेजरली ये पैसा किस चीज में जा रहा है sir? Only and only consumption. That is what is known as the revenue expenditure. Moving ahead, अगर हम बात करते हैं आगे economic survey as a document की, तो economic survey क्या है? जैसा कि हमने बताया, budget एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि अब बताएगा कि आगे आने वाले साल में हमारे पास पैसा कहां से आएगा और उसको हम कहां खर्च करेंगे। सिमिलरली जब हम economic survey की बात करते हैं तो ये आज की पोजीशन से पीछे की बात करता है, यानी पिछले कुछ सालों में हमारी सरकार ने किस प्रकार से परफॉर्म किया है, हमारी गवर्नमेंट ने क्या-क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं, हमारी इकोनॉमी की क्या स्थिति है एंड हमारी इकोनॉमी का पोटेंशियल क्या है। ये सारी चीजें आपको एक economic survey में देखने को मिलती है। स्पेसिफिकली ये जो पास्ट फाइनेंशियल ईयर है उसमें हमारे इकोनॉमिक परफॉर्मेंस जो है उसको इवैल्यूएट करके हमको बताता है। अब सवाल ये उठता है सर इसको प्रेजेंट कौन करता है तो या इसको बनाता कौन है? तो अगेन ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा बनाई जाती है। एंड स्पेसिफिकली आपको ये पता होना चाहिए कि इनके द्वारा जो भी रिकमेंडेशंस दिए जाते हैं those are only and only recommendatory in nature. By that I mean ये गवर्नमेंट पे बाउंड नहीं होते, they do not act as a foundation और a mandate on the government. ठीक है, अब सर अगर हम आगे आते हैं एंड जल्दी से इन दोनों के बीच का थोड़ा सा डिफरेंस देखना चाहें तो कैसे देख सकते हैं? तो आपको पता होना चाहिए पहला economic survey 1950 और 51 में जो है पेश किया गया था, वेराज पहला union budget नवंबर 26 1947 में जो है पेश किया गया था। और किनके द्वारा पेश किया गया था? आर के शनमुखम चेट्टी जी के द्वारा, आर के शनमुखम चेट्टी जी के द्वारा। फ्रॉम 1964 economic survey कब प्रेजेंट किया जाता है? Budget के एक दिन पहले। एंड budget कब पेश किया जाता है? economic survey के एक दिन के बाद। ये चीज अब आपको समझ में आ गई होगी। economic survey क्या करता है? रिव्यू करता है developments in the Indian economy over what sir? Over the past financial year Highlights the policy initiatives of the government and economic prospect जो कि अब आगे हमको देखने को मिलेंगे। Whereas union budget क्या बताता है? Sir, it makes an estimates of what? Sir, revenue and expenditure of the government. ठीक है, तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए budget और economic survey से जुड़ी हुई। इसी के साथ अगर आप में से कुछ बच्चे हैं जो कि प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं for your law entrance examination, so Adda247 has curated these particular courses for you. Specifically अगर आप तैयारी कर रहे हो MHCET, DULLB, SLAT, Jamia Millia Islamia, Aligarh Muslim University, so sir this is the batch which is for you. आप जाइए इस बैच को अभी से जाकर तुरंत खरीद सकते हैं। एट द सेम टाइम अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो फॉर क्लैट एलेट, अभी जाइए। Why? Because there is a discount of 80% on our portal. 80% का डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा। But what you need to do to avail this particular discount, sir, you need to use the Brahmastra, and the Brahmastra is Y692. Y692 code जैसे ही आप लगाओगे आपको 80% का ऑफ देखने को मिलेगा एंड डेफिनेटली आप जो है best of the best curated material for your preparation जो है वो एक्सेस कर पाएंगे। With this, my name is Aditya Rai and I am signing off. जय हिंद, जय भारत।